Hello students and welcome to another session of my online biology classes called Biology Simplified. मैं हूं Dr. Shyammala Shah और मेरे कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको दिख रहे हैं स्क्रीन पर। ऑलराइट स्टूडेंट्स, हम 11th standard state text book के excretion and osmoregulation topic पे हैं और ये उसका थर्ड पार्ट है। जो स्टूडेंट्स अभी नए नए ज्वाइन हुए हैं मैं उनको बता दूं, इसके पहले के सारे पार्ट्स और दूसरे चैप्टर्स मेरे चैनल biology simplified पर अवेलेबल हैं। ओके, तो आप प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बेल आइकॉन दबा दीजिए सो दैट आपको सारी इन्फॉर्मेशन जो है अपकमिंग वीडियोस की वो मिलती रहेगी। Okay, another thing is students, please video को एंड तक देखिए बिकॉज हर एक लाइन को मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है तो आपको बहुत बेनिफिट हो जाएगा। नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक मेरे online and offline biology classes शुरू हो गए हैं फॉर ऑल बोर्ड्स, तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप उसका फ़ायदा ले सकते हैं। ठीक है, individual as well as group tuitions. अगर आपको पूरा सिलेबस नहीं चाहिए तो individual chapters, modules, test series, doubt solving, okay, बहुत सारे अलग-अलग ऑप्शंस हैं। जो स्टूडेंट्स NEET के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं या NEET अटेम्प्ट कर रहे हैं ये साल, ओके, ज़रूर ये मौका मत छोड़िएगा, मेरे क्लासेस ज़रूर ज्वाइन कीजिए, आपको बहुत बेनिफिट हो जाएगा। ऑलराइट, बहुत सारे अलग-अलग तरीके से क्वेश्चनिंग, टेस्ट वगैरह, डेफिनेटली आपका जो स्कोर है वो इम्प्रूव होगा। Okay, so let's continue students. हमने लास्ट टाइम जहाँ छोड़ा था, हम kidney के स्ट्रक्चर और फंक्शन को डिस्कस कर रहे हैं, तो अभी हम थोड़े डिटेल स्ट्रक्चर पे आ जाते हैं। ओके, हमारे पास एक पेयर या दो किडनीज है, तो ईच kidney, हर एक kidney जो है, ओके, उसकी कवरिंग होती है तीन लेयर ऑफ टिश्यू से, है ना, तीन लेयर्स ऑफ टिश्यूज को कवर करते हैं। जो सबसे बाहरी लेयर है, ओके, उसको हम कहते हैं रीनल फैशिया। ये जो वर्ड है ना रीनल, ओके, रीनल वर्ड का कनेक्शन होता है kidney से। सो kidney से रिलेटेड कोई भी चीज अगर हम एडजेक्टिव फॉर्म यूज करते हैं तो वो होता है रीनल। तो renal vein मतलब वो वेन जो kidney से निकलती है, renal artery जो वो आर्टरी जो kidney की तरफ जाती है, एटसेट्रा एटसेट्रा। ओके, तो आउटर मोस्ट लेयर है रीनल फैसिया। रीनल फैसिया बनता है एक बहुत पतले layer of fibrous connective tissue से। हम एनिमल टिश्यूज कर चुके हैं। ओके, जो स्टूडेंट्स नए जुड़े हैं आप उस चैप्टर को जाके चेकआउट कीजिए कि फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू क्या है, correct. Fibrous connective tissue typically protection का काम करता है। इन दिस केस ये kidney को एंकर, ओके, या चिपका के या कनेक्ट करता है आपके एब्डोमिनल वॉल पे। एब्डोमेन मतलब हमारा स्टमक वाला हिस्सा लूजली, ओके, एक बहुत जनरल डेफिनेशन कि हमारा जो स्टमक वाला हिस्सा है, है ना, वो होता है एब्डोमेन। तो abdominal body wall as well as उसके आजू बाजू के जितने भी टिश्यूज हैं उसके साथ में वो kidney की कनेक्शन बनाए रखती है, उसको एंकर करती है। ठीक है, ये हो गया सबसे बाहरी लेयर। जो मिडल लेयर है, है ना, वो एक मास है जिसके अंदर बहुत सारा फैटी टिश्यू है। फैटी टिश्यू या फैट टिश्यू को हम क्या बोलते हैं, एडिपोस। तो इस लेयर को हम कहते हैं एडिपोस capsule, करेक्ट। हमारे लगभग सारे वाइटल ऑर्गन्स के आजू बाजू में एक फैटी लेयर या एडिपोस टिश्यू तो होता ही है। इसका फंक्शन क्या है, ये kidney को शॉक अब्जॉर्प्शन से you know shock absorption का काम करता है। मतलब kidney को अगर कहीं बहुत बड़ा जर्क लग जाए या कोई डैमेज हो जाए, उस डैमेज से बचाने के लिए आपके पास एक इंटरनल या सेकेंडरी टिश्यू होता है which is called the fatty tissue. Okay, फिर आता है सबसे अंदर का लेयर या इनर मोस्ट लेयर। ओके, ये होता है renal capsule, correct. Renal capsule एक बड़ा ही स्मूथ और ट्रांसपेरेंट फाइब्रस मेम्ब्रेन है, ट्रांसपेरेंट है, आर पार दिखता है, जो आउटर लेयर ऑफ यूरेटर के साथ में भी कनेक्ट होता है। तो ये नॉट ओनली kidney के साथ में लेकिन यूरेटर के साथ में बाहरी लेयर का काम करता है, करेक्ट। अब इसका इंपॉर्टेंस क्या है? ये एक बैरियर है सो दैट kidney के अंदर बहुत ज्यादा इन्फेक्शन जो है ये स्प्रेड ना हो, ठीक है। अगर हम kidney का एलएस या लॉन्गिट्यूडिनल सेक्शन लेते हैं, जैसे यहाँ पे ये जो डायग्राम है ये एलएस या लॉन्गिट्यूडिनल सेक्शन है, ठीक है। तो लॉन्गिट्यूडिनल सेक्शन में जरा हम डिस्क्रिप्शन देख लेते हैं। ओके, दो रीजन्स आपको दिखेंगे जो काफी डिस्टिंक्ट है, जैसे ही आप सेक्शन निकालते हैं आपको इजीली क्लियरली दिख जाएंगे। ओके, हिस्टोलॉजिकली, हिस्टोलॉजी मतलब टिश्यू स्टडी है ना, तो जब भी हम सेक्शनिंग करते हैं तो वो हिस्टोलॉजिकल स्टडी हो गई। तो in terms of tissues kidney को हम दो अलग-अलग रीजन में डिवाइड कर सकते हैं। एक होता है जो है रीनल कॉर्टेक्स, ओके, जो बाहरी हिस्सा है, पेरिफेरल हिस्सा है, और अंदरी हिस्सा होता है renal medulla. Okay, renal cortex जो है ये बाहरी पेरिफेरल लाल कलर का, और इसमें ना दानेदार ग्रैन्युलर रीजन है। जब भी अगर हम देखें उसको केयरफुली तो वो छोटे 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 दाने दिखेंगे, राइट। डायग्राम को अगर हम फॉलो करें तो ये रीजन जो है ये है रीनल कॉर्टेक्स। ये देखिए बाहर का ये डार्क रेड रीजन जो दिख रहा है ना, okay, that is also this light pink region, because आपने कट किया है ना, तो ये तो बाहर का सेक्शन है, अंदर में ये जो लाइट पिंक रीजन है, है ना, ये होता है रीनल कॉर्टेक्स, ठीक है, दानेदार है, लाल है। ओके, कॉर्टेक्स के अंदर क्या-क्या चीजें हैं? कॉर्टेक्स के अंदर होती हैं Malphigian बॉडीज, नाम याद रखिए, ओके, डिस्क्रिप्शन हम देखते हैं बाद में। कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स, नाम याद रखिए, ओके, कॉर्टेक्स में होता है Malphigian body, कॉन्वोल्यूटेड tubule और ब्लड के वेसल्स, ठीक है, ये सारी चीजें हैं कॉर्टेक्स में, करेक्ट। अब अंदरी हिस्सा जो है kidney का, उसको हमने नाम दे दिया है मेड्यूला। मेड्यूला है pale red, light red colour, okay, और इसमें ना लंबे लंबे लाइन टाइप में बनी हुई है, ये आप देख सकते हैं लाइनिंग, है ना। तो ये सब जो रीजन है, ये अंदर के ये ट्रायंगुलर लाइनिंग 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 वाली रीजन, ये सारा येलोइश हिस्सा, ये सब जो है, ओके, दिस रीजन है द मेड्यूला, और मेड्यूला में लाइंस या स्ट्राइटेड अपीयरेंसेस हैं, करेक्ट है। मेड्यूला में क्या क्या है? मेड्यूला में है loop of Henle, और कलेक्टिंग डक्ट, है ना। अभी आप बोलेंगे कि मैम आप तो कुछ समझा ही नहीं रहे हो, Malphigian body क्या है, loop of Henle क्या है, तो थोड़ा सा वेट कीजिए। अभी मैं जस्ट आपको टर्म्स इंट्रोड्यूस कर रही हूँ। आगे जब भी हम Nephron का ओके स्ट्रक्चर करेंगे तो ये जितनी भी चीज़ें हैं ना, convoluted tubules, Malpighian bodies, loops of Henle, collecting duct, ये सब जो है ये Nephron के हिस्से हैं। और Nephron क्या है, आपके kidney में हमने याद है किया था कि दो मिलियन या टू एंड हाफ मिलियन छोटे छोटे स्मॉल फिल्टर्स लगे हुए हैं। ये फिल्टर्स ही Nephron है और ये सारे Nephron के छोटे छोटे हिस्से हैं। तो इसको हम थोड़े देर टाइम में देखते हैं। हाँ, अभी सिर्फ नेम्स और स्पेलिंग्स याद रखिए, स्पेलिंग में मिस्टेक नहीं चलेगा। Okay, fill in the blanks में स्पेलिंग मिस्टेक करेंगे तो रॉन्ग मिलेगा। ओके, अब ये सारी जो चीजें हैं ये एक कोन जैसा अरेंजमेंट में आपके जो है पिरामिड्स बनाते हैं। तो यू कैन सी ये जो ट्रायंगल ट्रायंगल पिरामिड्स हैं, तो आपका पूरा जो नेफ्रॉनिक सिस्टम है इसका अरेंजमेंट कोन शेप में है, ट्रायंगुलर है ना। और ये ट्रायंगुलर पिरामिड्स को हम एक्सटेंशन में बोलते हैं columns of Bertini, correct. So ये रीनल कॉलम्स ऑफ बर्टिनी है, ठीक है। ये ये देखिए, ये रीनल कॉलम है, ये हिस्सा, तो ये मेन मेड्यूला है। ये स्ट्राइएशंस जो हैं ये लूप्स ऑफ हेनले हैं, ठीक है। और ये जो बीच बीच में ऐसे ऐसे हैं, ये देखिए, ये ये पिंक हिस्सा अंदर की तरफ ऐसे ऐसे ट्रायंगल बना रहा है। These are the renal columns, okay, और they are also called the columns of Bertini. क्या बोलते हैं? Columns of Bertini. पिरामिड के बीच का पिंक हिस्सा है column of Bertini, okay. Renal pyramid ये है, ये रीनल पिरामिड्स हैं, और पिरामिड के ये पिरामिड और ये पिरामिड के बीच में ये जो हिस्सा है जो प्रोजेक्ट हो रहा है ये है कॉलम ऑफ बर्टिनी, ठीक है। जो नैरो टिप है आपके पिरामिड का, है ना, उसको हम कहते हैं रीनल पैपिला, ओके। तो पैपिला क्या है? ये है, है ना। तो और एक बार हम देख लेते हैं क्या क्या है। सबसे बाहर का डार्क रेड हिस्सा रीनल कॉर्टेक्स, ओके। अगर हम अंदर की तरफ कटिंग करेंगे तो ये जो हिस्सा है, है ना, लाइट पिंकिश रीजन जिसमें लाइनिंग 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 दिखती है, ये हो गया मेड्यूला, है ना। तो मेड्यूला उन्होंने मार्क कर दिया, ये मेड्यूला है, ओके। इसको हम मार्क कर देते हैं कॉर्टेक्स है ये, ठीक है। अब ये जो पिरामिड लाइक जैसे बनी है जिसमें लाइंस या स्ट्राइएशंस हैं, ये है रीनल पिरामिड, है ना। दो पिरामिड्स के बीच का जो प्रोजेक्शन है ये है रीनल कॉलम, ओके। तो ये तो बहुत इजी है अंडरस्टैंड करने के लिए। अब रीनल पिरामिड जहाँ पे ट्रायंगल शेप में बिल्कुल नैरो हो जाता है, है ना, संकुचित जो इसका एरिया है, इस एरिया को हमने क्या किया बोला है, renal papilla of the pyramid, correct है। हर एक लेबलिंग को अच्छे से समझ लीजिए, ठीक है। अब ये जो रीजन है जहाँ पे सारा लिक्विड, ये येलो जो रीजन, येलो जो दिखाया है ना, उन्होंने यूरिन दिखाया है कि कलेक्ट होता है, यहाँ से फिल्टर होके, यहाँ से फिल्टर होके, सारे कॉलम से फिल्टर हो होके पिरामिड से सेंटर में ये स्पेस में ये कलेक्ट होता है। तो ये जो स्पेसेस हैं This triangular part of the space is called the renal pelvis. हाँ, पेल्विस, ओके। और ये जो हिस्सा है ये छोटे छोटे स्पेसेस है माइनर कैलिक्स, और जो बड़ा स्पेस है वो है मेजर कैलिक्स। ये माइनर, ये मेजर, ये पेल्विस। और सारा लिक्विड जिस ट्यूब से बाहर निकलता है यूरिनरी ब्लैडर के थ्रू वो है यूरेथ्रा, है ना। तो narrow tip is called the renal papilla. अब आगे जाते हैं, बहुत सारे पिरामिड्स हैं वो आप देख सकते हैं डायग्राम में अभी, है ना। रीनल पैपिला खुलते हैं एक छोटे से एरिया में जिसको हमने अभी अभी देखा, वो है माइनर कैलिक्स। ये बहुत सारे माइनर कैलिक्सेस एक साथ में फ्यूज होके मेजर कैलिक्सेस या मेजर कैलाइसेस बनाते हैं। मेजर कैलाइसेस फ्यूज होके एक बड़ा रीनल पेल्विस बनाते हैं। ओके, ये सब क्या है? कैलाइसेस बेसिकली स्पेसेस हैं जिसके अंदर यूरिन कलेक्ट होता है, है ना। तो कैलाइस मेजर हो, माइनर हो या आपका रीनल पेल्विस हो, ये सब क्या है? ये जगह है, स्पेसेस है, खाली एम्प्टी स्पेसेस है जिसके अंदर यूरिन थोड़ा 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 ड्रॉप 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 होके जमा होता है और फिर वहाँ से पेल्विस से, है ना, रीनल पेल्विस या रीनल साइनस, साइनस मतलब गैप या स्पेस, तो रीनल पेल्विस क्या है? एक बड़ा सा फनल शेप्ड रीजन है, ओके, kidney के मेड्यूला में, और ये रीनल पेल्विस अंदर जाके यूरेटर में कंटिन्यू होता है और ये यूरेटर kidney से जाता है बाहर हाइलस से, और इस यूरेटर के अंदर यूरिन भी पास आउट होता है और ये ऊपर से लेके नीचे तक निकल जाता है। Let us see it again, okay. तो ये है माइनर कैलिक्स। देखिए माइनर कैलिक्स कहाँ से आ रहा है? आपके सारे नेफ्रॉनिक एंडिंग से, है ना। आपका जो रीनल पैपिला है पिरामिड के, उसके नीचे एक स्मॉल स्पेस पहले यहाँ पे कलेक्ट होता है, फिर बहुत सारे माइनर कैलाइसिस फ्यूज होके एक मेजर कैलिक्स बनाता है, फिर यहाँ का मेजर कैलिक्स, यहाँ का मेजर कैलिक्स, यहाँ का मेजर, यहाँ का मेजर, सब फ्यूज होके एक बड़ा सा पेल्विस बनाते हैं। लिक्विड ड्रेन होके यहाँ कलेक्ट, फिर यहाँ कलेक्ट, फिर यहाँ कलेक्ट होके फाइनली यूरेटर से जाता है बाहर towards the urinary bladder, correct. तो ये बड़ा ही सिंपल सा अप्रोच है, ठीक है, आपको अंडरस्टैंड करने के लिए। ओके, नेफ्रोलॉजी क्या है स्टूडेंट्स? नेफ्रोलॉजी वो biology का स्टडी है जो यूरिनरी सिस्टम के स्ट्रक्चर, फंक्शन और बीमारी, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो सिस्टम, ओके, उसके स्टडी से डील करता है, तो हम उसको बोलते हैं nephrology. Nephrology basically study of the urinary system, ठीक है, that is known as the nephrology, ठीक है। ओके, तो ये हो गया ओवरऑल kidney का व्यू। अभी हम आ जाते हैं इंडिविजुअल यूनिट ऑफ फिल्टरेशन पर। हमने पहले भी कहा था कि आपका kidney बेसिकली वेस्ट, पानी, ओके, और नाइट्रोजनस सब्सटेंसेस को ब्लड में से फिल्टर आउट करके निकालता है, है ना, ये उसका बेसिक फंक्शन है।
तो फिल्टरेशन करने के लिए पूरा kidney एक साथ में काम नहीं करता, उसके अंदर छोटे छोटे माइन्यूट फिल्टर्स लगे हुए हैं, है ना, माइक्रो मिनी फिल्टर्स। और ऐसे हजार नहीं, लाख नहीं, कम से कम टू से two point five million nephrons, okay, आपके लेफ्ट एंड राइट kidney में छोटे छोटे फिल्ट्रेशन यूनिट्स का काम करते हैं। ओके, जब ब्लड फिल्टर होता है आपके किडनीज में, ये हाई प्रेशर में फिल्टर होता है और इसीलिए इस प्रेशर को झेलने के लिए एंड ऑल्सो कि अच्छी चीजें भी हम बाहर ना फेंक दे कहीं गलती से, है ना, हमको ओनली बैड चीजों को, टॉक्सिन्स को फेंकना है, हमको साथ साथ में पानी और सॉल्ट का बैलेंस भी कंट्रोल करना है। तो ये सारी चीजों के लिए आपका जो Nephron है ना, इस Nephron का आर्किटेक्चर और फंक्शन इसको बड़े केयरफुली डिजाइन किया गया है और इस डिजाइनिंग को अभी हम समझते हैं। ओके, तो नेफ्रॉन्स क्या है? ये kidney के structural और functional units हैं, करेक्ट। हर Nephron में ओके अप्रोक्सीमेटली चार से छह सेंटीमीटर लंबा बहुत ही पतला वॉल वाला tube होता है, है ना। tube एकदम पतला, जब भी हम वॉल बोलते हैं तो अभी यहाँ पे आपको समझना है कि ये सारा तो बायोलॉजिकल सिस्टम है, तो वॉल किस चीज से बनी होगी? वो सेल से बनी होगी, है ना। तो बड़ी पतली थिन वॉल tube है और इस tube को हम कहते हैं renal tubule, correct, renal tubule. और इस tubule के साथ में एक बंच ऑफ capillaries भी होती है। capillaries मतलब क्या, इसमें ब्लड आ जाएगा, करेक्ट है। तो kidney के फंक्शन को समझने के लिए सबसे पहले आपको ये समझना है और इसको बहुत परफेक्टली समझना है कि किडनीज आपके ब्लड के अंदर से मेटाबॉलिक वेस्ट को फिल्टर करके निकालते हैं, करेक्ट है। तो हर एक Nephron के अंदर एक छोटा सा tube लाइक स्ट्रक्चर या एक कैपिलरी का बंच होगा जो ब्लड को kidney के तरफ लेकर जाएगा, ओके, वहां से फिल्टरेशन होगी, यूरिन इकट्ठा होगा, फिर नॉर्मल गुड चीजों को वापस से ब्लड सप्लाई में आपके बॉडी में ट्रांसफर कर दिया जाएगा और बैड चीजों को सिर्फ बाहर फेंका जाएगा, है ना। तो ये जो capillaries हैं, इन capillaries के बंच को हम कहते हैं glomerulus. और यहाँ से बहुत सारे glomerulus होंगे ऑब्वियसली, अगर मिलियंस ऑफ Nephron है तो हर एक Nephron में अपना glomerulus होगा। तो पूरे बॉडी के ब्लड को ये छोटे-छोटे ग्लोमेरुलाई में डिवाइड किया जाता है और हर glomerulus अपने ब्लड सप्लाई के फिल्ट्रेशन का ध्यान रखता है। ओके, तो आपको यह अंडरस्टैंड करना है। अब renal tubule का जो वॉल है ये बनता है एक ही single layer of epithelial cell से। Those who are new please animal tissues जाके स्टडी कीजिए, आपको पता चलेगा एपिथेलियल सेल क्या है। इसका जो proximal end है, है ना, प्रॉक्सिमल मतलब नजदीक वाला एंड, ओके, ये बड़ा कप जैसा स्ट्रक्चर बनाता है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं ये साइड में जो डायग्राम है, ओके, ये जो कप है, है ना, ये ऐसे कप जैसा नहीं दिख रहा है ये स्ट्रक्चर, ये कप जैसा जो स्ट्रक्चर है इसको हम कहते हैं bowman's Capsule, है ना। ये है bowman's Capsule. ये एक बड़ा ब्लाइंड कप जैसा स्ट्रक्चर है और उसका जो distal en है वो खुला हुआ है, ओके, ओपन है। तो ये proximal end है, ये distal en है, हाँ, ये प्रॉक्सिमल, ये डिस्टल। तो proximal end में कोई ओपनिंग नहीं है, ये कप जैसे इसे मोटा स्ट्रक्चर बना हुआ है और ये पार्ट जो है ये है खाली या ओपन, है ना। अब आप Nephron को तीन अलग-अलग हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं जब आप देखें आंखों से। तो एक तो बड़ा सा bowman's Capsule दिखता है जिसका डायग्राम यहाँ दिखाया गया है, है ना। फिर आता है नेक रीजन, फिर आता है proximal convoluted tubule या PCT, उसके बाद आता है एक लंबा लूप जिसको हम कहते हैं loop of Henle या LOH, फिर आता है distal convoluted tubule या DCT, और फिर आता है कलेक्टिंग ट्यूब्यूल्स या CT। करेक्ट है। तो Nephron के हो गए कितने parts? One, two, three, four, five and six. Okay, तो Nephron को हम सिक्स अलग-अलग हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं, Bowman's capsule, neck, PCT, LOH, DCT और कलेक्टिंग tubule. करेक्ट है। अभी आपका जो ब्लड सप्लाई है, जो glomerulus है, जो पतले पतले कैपिलरी सिस्टम्स हैं, ये कहाँ प्रेजेंट है? ये आपके कप जैसे कैविटी में, bowman's Capsule के कप शेप्ड कैविटी में प्रेजेंट है। करेक्ट है। और दोनों को हम एक साथ में रीनल कॉर्पसल या Malphigian body भी कहते हैं। याद है हमने पहले ये सब टर्म्स देखे थे, मैंने कहा था आपको कि अभी के लिए आप बस याद कीजिए, है ना, आगे जाके हम इसको समझाएंगे। तो मतलब Malphigian body क्या है? Malphigian body Bowman's capsule plus glomerulus, है ना। Glomerulus क्या है? It is a network of capillaries. तो इसको क्लैरिटी से अंडरस्टैंड करना है। हर Malphigian body approximately two, two hundred microns या दो सौ माइक्रॉन का डायमीटर गोलाकार में बना हुआ है। ओके, कप शेप्ड है ना, तो राउंडिश है, और इसमें एक bowman's Capsule और एक glomerulus होगा। करेक्ट है। तो यहाँ तक तो बात काफी सिंपल लग रही है। अब हम आ जाते हैं glomerulus पे। Glomerulus बेसिकली क्या है? ओके, बहुत ही पतले छोटे छोटे फाइन ब्लड capillaries, इतने पतले कि बस उसमें एक एक सिंगल ब्लड सेल एक के पीछे एक के पीछे एक चल के जा सकता है, इतने पतले ट्यूब्यूल्स हैं। ओके, इनको एक गुच्छा टाइप में या एक small round ball of blood capillaries इनको बना करके ओके bowman's Capsule के कप में प्लेस कर दिया जाता है। सो इट इज लाइक एक छोटा सा कप है, उसके अंदर आपने आपके सारे capillaries का एक गुच्छा या एक नॉट बना दिया है और उसको वहां पे प्लेस कर दिया है या रख दिया है, है ना। अब आपका renal artery याद है आपको, है ना, renal artery जहां ऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है, है ना, वो फ्लो हो रहा है। तो renal artery का एक छोटा सा ब्रांच होता है, ओके, और इस छोटे से ब्रांच को हम कहते हैं afferent arteriole. Arteriole small artery, okay, afferent मतलब जो एंटर कर रहा है। तो ये कहाँ एंटर कर रहा है? ये एंटर कर रहा है bowman's Capsule के कप को, है ना। तो renal artery का छोटा सा टर्मिनल ब्रांच जिसका नाम है एफरेंट आर्टेरियोल, ये क्या करता है? ये है ना कप के कैविटी के अंदर एंटर करता है। अभी हम क्या बता रहे हैं, glomerulus बनता कैसे है? तो इसका बनावट शुरू होता है renal artery के टर्मिनल ब्रांच से, जिसको हम कहते हैं एफरेंट आर्टेरियोल। ये एफरेंट आर्टेरियोल अंदर कप के एंटर करता है, तभी वो एक छोटा है लेकिन फिर भी वो उस टाइम पे जब एंटर करता है तभी वो रिलेटिवली बड़ा होता है। जब वो अंदर कप के एंटर होता है, है ना, उसके अंदर और ब्रांचिंग और ब्रांचिंग और ब्रांचिंग और ब्रांचिंग, और ये बिल्कुल छोटे छोटे फाइन capillaries बनाता है, ओके। तो एफरेंट आर्टेरियोल के और छोटे एक्सटेंसिव फाइन capillaries को, ओके, हम कहते हैं glomerulus, राइट। तो इस तरीके से glomerulus जो है इसको कप के अंदर एंट्री मिलती है। नहीं सोचेंगे कि अरे glomerulus को कप के अंदर कैसे जाता है वो, है ना, तो कहाँ से जाता है? renal artery के एफरेंट आर्टेरियोल जो है पहले एंटर होता है, फिर एंटर होने के बाद वो छोटे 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 स्मॉल ब्रांचेस में बट जाता है, और ये जो फाइन ब्रांचिंग नेटवर्क है, है ना, इसको हम कहते हैं glomerulus, ठीक है। कैपिलरी का जो वॉल है इसमें फेनेस्ट्रेशन या छोटे छोटे गैप्स हैं। जितने भी capillaries हैं ये वापस से रीयूनाइट होते हैं, ओके। अब जब फिल्टरेशन खत्म तो इनको बाहर भी तो निकलना है, ओनली अंदर की तरफ एंट्री नहीं करनी है ना, फिल्टर करके बाहर भी तो ब्लड को वापस जाना है बॉडी में। तो जब फिल्टरेशन खत्म हो जाती है, glomerulus के ये छोटे capillaries जो बने हैं ये वापस से जुड़ जाते हैं और एक बाहर जाने वाला आर्टीरियोल या एफरेंट आर्टीरियोल बनाता है। प्लीज नोट की, ओके, ये आर्टरी ही सिस्टम है, वेन सिस्टम नहीं है। आपका जो kidney है इसका कार्बन डाइऑक्साइड से कोई लेना देना नहीं है, तो प्लीज ये कंफ्यूजन मत कीजिए, ओके। किडनीज भी प्योरिफिकेशन का काम करते हैं, बट इनका purification oxygenation, deoxygenation, carbon dioxide से इनका लेना देना नहीं है। इनका लेना देना है टॉक्सिक मेटाबॉलिक वेस्ट से, नाइट्रोजनस वेस्ट से, पानी के संतुलन से, सॉल्ट के संतुलन से। तो ये सारी चीजें जो है इनको बाहर निकाला जाएगा और वो प्योरिफिकेशन करने के बाद जो प्योरिफाइड ब्लड है उसको वापस एफरेंट मतलब बाहर जाने वाला एफरेंट मतलब अंदर आने वाला। तो प्योरीफाई होने के बाद वापस से सारे capillaries रीयूनाइट होंगे, एफरेंट आर्टीरियोल बनाएंगे और ये चले जाएंगे कप से बाहर। ओके, तो कप के अंदर पूरा फिल्ट्रेशन होगा। एंटर करने वाला एफरेंट आर्टीरियोल, एग्जिट करने वाला एफरेंट आर्टीरियोल, एंटर करने वाला आर्टीरियोल स्प्लिट अप होके फाइन glomerulus बनाता है और फिर यही capillaries glomerulus के वापस रीयूनाइट होके एफरेंट आर्टीरियोल बनाता है जो कप को बाहर निकालता है। करेक्ट है? इस प्रोसेस को अगर आप समझ गए तो आप मोर और लेस structural एस्पेक्ट को समझ जाएंगे। करेक्ट है? अभी और एक इंटरेस्टिंग बात है, करेक्ट? एफरेंट जो आर्टीरियोल है, मतलब जब ब्लड एंटर करता है कप के अंदर, है ना, जब ब्लड एंटर करता है तो जो एफरेंट आर्टीरियोल है उसका डायमीटर होता है बड़ा, राइट? लेकिन जब वो बाहर जाता है उसका जो एफरेंट आर्टीरियोल है उसका डायमीटर होता है छोटा। अब इसको समझना कैसे है कि समझिए एक पाइप है जो एक पर्टिकुलर वेसल में एंटर कर रहा है और एक पाइप है जो वेसल से बाहर जा रहा है। जब जो एंटर करने वाला पाइप है उसका जो साइज है वो बड़ा है, होल बड़ा है, तो ज्यादा फोर्स से लिक्विड जाएगा ना अंदर। लेकिन एग्जिट करने वाला जो पाइप है वो पतला है, तो जो बाहर जा रहा है उसका फोर्स थोड़ा कम होगा। अब ये जो डिफरेंस है एंटर और एग्जिट में, उसके वजह से क्या होगा, आपके वेसल के अंदर हमेशा हाई प्रेशर बना हुआ रहेगा। यस और नो? क्योंकि वन साइड से फोर्स में लिक्विड आ रहा है, दूसरे साइड से उतने फोर्स में बाहर नहीं जा रहा है, तो वेसल के अंदर या टैंक के अंदर तो प्रेशर हमेशा हाई रहेगा। सेम थिंग होता है आपके bowman's Capsule में, आने वाला ब्लड का प्रेशर हाई, निकलने वाला ब्लड का प्रेशर लो, क्योंकि डायमीटर अलग-अलग है, करेक्ट है? तो उसके वजह से आपके glomerulus के अंदर है ना, आपका जो फाइन नेटवर्क ऑफ कैपिलरी है उसमें हमेशा लिक्विड का प्रेशर या हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर हाई लेवल पे बना हुआ रहता है। और ये हाई प्रेशर बहुत इंपॉर्टेंट है सो दैट फिल्टरेशन अच्छे से हो सके, है ना। प्रेशर फिल्ट्रेशन, मैंने बोला था कि kidney में अल्ट्रा फिल्ट्रेशन या प्रेशर में फिल्ट्रेशन होता है। ये प्रेशर क्रिएट कैसे किया जाए? वहां पे कोई पंप तो है नहीं, आपके kidney के अंदर कोई पंप है जहां से आप प्रेशर इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं? नहीं है। तो बॉडी ने क्या तरीका निकाला है, आप सिंपली एक काम करें, जो अंदर जाने वाली tube है और बाहर जाने वाली tube है उनका डायमीटर चेंज कर दें, है ना। सो इन इनकमिंग tube का हाई प्रेशर, आउटगोइंग tube का लो प्रेशर, एंड अंदर capillaries के सडनली एक high hydrostatic pressure constantly maintain होता है। उसके वजह से ब्लड बहुत प्रेशर में रहता है और उसका फिल्टरेशन होता है पतले गैप वाले कैपिलरी वॉल से। सो फेनेस्ट्रेशन मतलब गैप। इन शॉर्ट आपका कैपिलरी पता है कैसे दिखता है? चाय की छन्नी जैसे, सीव जैसे, जैसे छोटे छोटे होल्स हैं। अब आपने छन्नी के ऊपर प्रेशर बनाया तो सारा लिक्विड प्रेशर में बाहर निकलेगा ना। एग्जैक्टली यही काम यहाँ पर होता है और इसको हम कहते हैं अल्ट्रा फिल्टरेशन। ओके, सो इसको समझना थोड़ा मे बी नया कॉन्सेप्ट है तो आपको थोड़ा टाइम देके उसको समझना पड़ेगा, ठीक है। अब हम आते हैं bowman's Capsule पे, एक्चुअल bowman's Capsule पे। glomerulus तो हमने समझ लिया, ब्लड सप्लाई वाला सिचुएशन। अभी बोमेन्स पे आते हैं। ओके, बोमेन्स एक कप जैसा स्ट्रक्चर है जिसमें डबल वॉल है, है ना। दोनों वॉल्स होते हैं स्क्वामस एपिथेलियम से बने। बाहर का वॉल का नाम है पराइटल वॉल और अंदरी वॉल का नाम है विसेरल वॉल, विसेरल। ओके, दोनों वॉल के बीच में एक स्पेस है जिसको हम कहते हैं कैप्सुलरी स्पेस या यूरिनरी स्पेस, और इस स्पेस में ओके फिल्टर्ड यूरिन जो है ये पहले कलेक्ट होता है। उसको उस टाइम पे यूरिन नहीं बोलते हैं, उसको बोलते हैं ग्लोमेरुलर फिल्टरेट, ठीक है। अब विसेरल वॉल में है ना, जो आपका अंदर का वॉल है, इसमें स्पेशल तरीके के कुछ सेल्स होते हैं, है ना। ये स्पेशल सेल्स होते हैं पोडोसाइट। पोडोस मतलब पैर या फुट। तो आप इस सेल को देखेंगे ना तो ऐसे लगेगा कि नीचे पैर जैसा स्ट्रक्चर बनाया हुआ है। मैं दिखाती हूँ आपको, लेकिन आपके पास अगर टेक्स्ट बुक है तो आप डायग्राम के साथ फॉलो कर सकते हैं कि पोडोसाइट्स में नीचे एक पैर जैसा स्ट्रक्चर होता है। ओके, पोडोसाइट जो है सबसे नजदीकी कांटेक्ट बना के रखता है capillary wall of the glomerulus के साथ में, ठीक है। ओके, अब दो आजू बाजू के पोडोसाइट्स के बीच में छोटे छोटे गैप्स हैं जिनको हम कहते हैं फिल्टरेशन स्लिट। प्लीज रिमेंबर कि ये पूरा सिस्टम है ना, एक फिल्टर सिस्टम है। हर जगह पे गैप्स हैं, हर जगह पे स्पेसेस हैं, सो that जो ब्लड glomerulus के अंदर हाई प्रेशर में फ्लो हो रहा है उस ब्लड के अंदर से लिक्विड कंपोनेंट को सेपरेट किया जा सकता है। एग्जैक्टली जैसे आप चाय को चाय पत्ती से सेपरेट करते हैं, करेक्ट है। तो जो लिक्विड चाय है वो आपका लिक्विड है जो फिल्टर हो रहा है ब्लड में से। इस समय जब ये यहाँ फिल्टर होता है, इसके अंदर अच्छे और बुरे दोनों चीजें हैं, नाइट्रोजन वेस्ट भी है और वो चीजें भी हैं जो ब्लड के लिए जरूरी है। तो इनिशियल टाइम में सारी चीजों को फिल्टर करके बाहर निकाल दिया जाता है। बाद में अच्छी चीजों को या जो बॉडी को जरूरत है उस चीज को वापस से ब्लड के अंदर लेने का सिस्टम है, वो हम बाद में देखेंगे, करेक्ट है। सो हर जगह स्लिट्स है, गैप्स है, है ना। अब आपका जो पेराइटल वॉल है ये भी काफी पतला है, है ना। इसमें सिंपल स्क्वामस एपिथेलियम है और ये कंटिन्यूएशन में नेक बनाता है।
करेक्ट। नेक की खासियत क्या है? नेक के अंदर है सीलिएटेड एपिथेलियम, है ना, जहाँ पे सीलिया है, सो दैट का मूवमेंट है ना, लिक्विड है जो मूव हो रहा है, तो अगर सीलिया है तो वो लिक्विड को एक ही डायरेक्शन में बीट कर करके कर करके वो मूवमेंट कर सकता है, यस और नो। तो सीलिएटेड एपिथेलियम तो होना ही चाहिए, करेक्ट। लूमेन या गैप, अंदर का जो स्पेस है नेक के, है ना, नेक इज अ राउंड ऐसे ट्यूब जैसा है ना, छोटा सा, तो उसके अंदर का जो स्पेस है उसको हम लूमेन या यूरिनरी पोल भी बोलते हैं, है ना। यूरिनरी पोल या नेक जो है वो जाता है सीधा proximal convoluted tubule तक। अब इसको हम थोड़ा सा डायग्रामेटिकली देख लेते हैं, ठीक है। ये आपका, पहले इस डायग्राम को देख लेते हैं, है ना। ये bowman's Capsule है, तो ये है glomerulus, ये एफरेंट आर्टीरियोल है ना स्टूडेंट्स, ये जो एंटर करने वाला आर्टीरियोल था ये एफरेंट आर्टीरियोल है, ओके। ये glomerulus है जो अंदर एफरेंट आर्टीरियोल के ब्रांचिंग से बनी है। फिर यही capillaries जब भी इनका फिल्टरेशन पूरा हो जाता है, ये क्लीन हो जाता है ब्लड, है ना, नाइट्रोजनस वेस्ट और टॉक्सिन से, फिर ये वापस से री अगेन जुड़ जाते हैं। देखिए यहाँ पे जुड़ाव दिख रहा है, और ये बनाता है एफरेंट आर्टीरियोल। एफरेंट आर्टीरियोल का शेप और साइज देखिए थोड़ा बड़ा है यहाँ पे, एफरेंट थोड़ा सा छोटा है। आ मतलब अंदर आना, ई मतलब बाहर जाना, एफरेंट एफरेंट, ओके। glomerulus के अंदर ब्लड का प्रेशर काफी हाई मेंटेन किया जाता है, approximately 75 millimetre of mercury, correct. अब ये जो बाहर का कप बना हुआ है ये आपका bowman's Capsule है, करेक्ट है। ये जो बाहरी वॉल है ये है पेराइटल वॉल, ये देखिए ये स्पेशल सेल्स है जो आपका बाहरी वॉल बना रहे हैं। ये अंदर का वॉल है <coughs> जो है विसेरल वॉल, है ना। बाहर और अंदर के वॉल के बीच में ये गैप है, ओके। सो ये जो गैप है ये यूरिनरी स्पेस है, ठीक है, इसके अंदर लिक्विड कलेक्ट हो सकता है, ओके। अब ये अंदर के वॉल में स्पेशल सेल्स दिख रहे हैं आपको, ये देखिए ये स्पेस ऐसे सेल्स देखिए ऐसे जैसे पैर बने हुए हैं, ये है पोडोसाइट। पोडोसाइट में पैर जैसे भी सब्सटेंसेस हैं और इनके बीच में छोटे छोटे पोर्स या गैप्स भी हैं, करेक्ट है। अब जो ऑस्मोटिक प्रेशर है कोलॉइड्स का, कोलॉइडल सब्सटेंसेस का, वो है 30 M M of H G, okay, ये यहाँ पे अंदर ही है, inside the glomerulus and the capsule, ठीक है।
जब लिक्विड बाहर आता है और इस स्पेस में कलेक्ट होता है तो कैप्सूलर हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर अप्रोक्सीमेटली 15 mm ऑफ एच जी है, करेक्ट है। तो देखिए यहाँ ब्लड प्रेशर इतना हाई होने की वजह से ब्लड के अंदर से सारा लिक्विड बाहर निकलता है और इस स्पेशल सेल्स के स्लिट्स के थ्रू ये बाहर निकल के यहाँ पे कलेक्ट होता है। इस स्पेस को हम कहते हैं कैप्सूलर स्पेस या यूरिनरी स्पेस, ठीक है। अब नीचे आता है ये proximal convoluted tubule का सेल, सो ये PCT शुरू हो गया, ठीक है। ये स्पेस है दो सेल्स के बीच में, this is the intercellular space, और ये है बेजल चैनल, ठीक है। ये माइक्रोवाइलाई है जो यहाँ पे प्रेजेंट रहते हैं आपके PCT में, ओके। अब यहाँ पे अगर हम देखते हैं, ठीक है, तो ये है आपका Bowman's Capsule, glomerulus, पोडोसाइट, ये क्लियर नहीं है, ये है एफरेंट, है ना, ये एफरेंट आर्टीरियोल जो बहुत बड़ा दिख रहा है, ये एफरेंट है जो बाहर निकल रहा है, ओके। अब इस पूरे थिंग को हम देखेंगे तो ये जो है ना, ये proximal convoluted tubule है और इस साइड पर जो है ये distal convoluted tubule है, ओके। और ये पूरा सेक्शन जो है this is the glomerular capsule, correct. ये कुछ दिखने में ऐसा दिखता है। अब ये जो दिखाया है this is the loop of Henle, है ना, ये loop of Henle है, ठीक है, ये प्रॉक्सिमल है, ये डिस्टल है, ये loop of Henle है, करेक्ट। तो ये ओवरऑल स्ट्रक्चर है जो आपको समझना है, ठीक है। अभी हम आते हैं proximal convoluted tubule में। proximal convoluted, convoluted मतलब इसमें बहुत कॉइलिंग है, इतना टाइट उसको ट्विस्ट किया है जैसे मान लीजिए कोई स्प्रिंग हो, बहुत tight twisting, highly coiled part है Nephron का, ओके। और PCT में स्पेशल सेल्स होते हैं क्यूबॉइडल एपिथेलियम के, जिसमें ब्रश बॉर्डर या माइक्रोवाइलस होता है। ये हमने अभी-अभी डायग्राम में देखा, करेक्ट है, ओके। इसके आजू-बाजू में capillaries होते हैं जिसका नाम होता है peri tubular capillary, correct. PCT जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट काम करता है। मैंने आपको कहा था जब इनिशियल फिल्टरेशन होता है तो कभी-कभी कुछ अच्छी चीज़ें भी बाहर चली जाती है जो शायद बॉडी को ज़रूरत है, क्योंकि kidney में आपका जो Nephron है ये हर चीज़ को कंट्रोल नहीं कर सकता है ना। ये या तो फिल्ट्रेशन कर सकता है हाई स्पीड में, या तो फिर ये उस चीज़ को कंट्रोल करे कि क्या बाहर जा रहा है क्या नहीं जा रहा है। तो सिस्टम ने क्या किया है कि आपके bowman's Capsule में पूरा का पूरा जो सिस्टम है वो फिल्टर होके बाहर निकल जाता है। फिर आपका PCT जो है वो डिसाइड करता है कि कौन सी चीज़ों को हमें वापस बॉडी में भेजना है और कौन सी चीज़ों को यूरिन बना के बॉडी से बाहर फेंकना है, है ना। तो ये जो प्रोसेस है जहाँ पे कुछ चीज़ों को वापस ब्लड में भेजा जाता है, इसको कहते हैं सेलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन, करेक्ट है।
और ये सेलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन के लिए ओके आपका जो ट्यूब है ये इतना कॉइलिंग है, इतना मुड़ा हुआ है, इतना round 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 convolution है कि फिल्टरेट यहाँ पे बहुत धीरे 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 फ्लो होता है, करेक्ट। और PCT में ये बहुत टाइम लेता है बाहर आने के लिए। तो जब टाइम लेता है तो PCT को उतना समय मिल जाता है कि वो डिसाइड करके ओके अच्छी चीज़ों को या यूजफुल चीज़ों को वापस से ब्लड स्ट्रीम के अंदर ओके अब्जॉर्ब कर सकता है या सिलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन हो सकती है, करेक्ट है। लंबे समय या लंबे ड्यूरेशन का क्या फ़ायदा है कि मैक्सिमम अमाउंट ऑफ यूजफुल चीज़ें वापस से रीअब्जॉर्ब हो सकती हैं, करेक्ट है। ओके सो स्टूडेंट्स, इस टॉपिक को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। loop of Henle हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। प्लीज़ डू नॉट फॉरगेट कि आपको सिस्टम को सबसे ज़्यादा लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना है। एंड अगर आप क्लासेस में इंटरेस्टेड हैं, मैं ऑलरेडी आपको डिटेल्स बता चुकी हूँ। Okay, so please do not forget to contact me and please continue to watch and study. Thank you very much.